देखो दोस्तों, आप लोग इस तीन से चार मिनट वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि आपको कोई भी फैंटेसी एक्सपर्ट ये बात क्लियर नहीं किए होंगे और ना कोई फैंटेसी ऐप अभी इस बात को फॉलो कर रहा है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप भी वैसा वही कर रहे हो जो दुनिया दुनिया कर रही है और आप इस चीज़ को लेके बिल्कुल चेक नहीं कर रहे हो अपने आईडी को, तो आप बहुत गलत काम कर रहे हो। तो जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल Prediction Raja में। दोस्तों यहाँ पे tax के रिलेटेड, Tds के रिलेटेड जो dream11 का नया अपडेट्स आया है उससे रिलेटेड ये एक ऐसा वीडियो है जो आप देखने के बाद चौंक जाओगे कि राजा भाई ये तो अभी हो ही नहीं रहा है। उससे पहले अगर आप लोग फैंटेसी में अच्छा विनिंग करना चाहते हो और अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को विजिट नहीं किए हो, जाके देखे नहीं हो, तो आपको कुछ भी नहीं करना है, इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में चले जाना है। वहाँ पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी भाई को यहाँ पे ज्वाइन कर लेने हैं। अब देखिए भैया, सारे एक्सपर्ट अंटिल मैं भी आप लोगों को अभी तक यही कह रहा था कि देखिए Tds में जो बदलाव आए हैं वो ऐसे हैं जो आपका टोटल डिपॉजिट होगा, उसके बाद जो आपका टोटल विनिंग्स होंगी, टोटल विनिंग्स में से आपका टोटल डिपॉजिट को घटा दीजिएगा, जो आ जाएगा वो आपका उस अमाउंट पे Tds काटा जाएगा। जैसे कि आपने आईडी में इन्वेस्टमेंट किया था दोस्तों, मैं आपको कैलकुलेटर पे लेके चलता हूँ। अब जैसे कि आपने आईडी में इन्वेस्टमेंट किया था एक लाख रुपया यहाँ पे, ठीक है, और आपने यहाँ पे टोटल प्रॉफिट कमाया पूरे साल में पाँच लाख रुपया का। तो मैं भी आपको अभी तक बोल रहा था और सारे एक्सपर्ट, मैं तो भाई समझो कि जैसे जैसे अपडेट आता है मैं आपके बीच में लेके आ भी जाता हूँ, लेकिन ये आपको कोई बताने वाले नहीं है। सारे के सारे फैंटेसी ऐप जो है इसी चीज़ को अप्लाई किए जो कि ये गलत है। अब पाँच लाख में से आप क्या करोगे, एक लाख को घटा दोगे, बाकी के जो चार लाख बनेंगे सब कह रहे हैं कि आपको इसका Tds देना पड़ेगा, जबकि दोस्तों ये बिल्कुल रॉन्ग तरीका है, ऐसा बिल्कुल कहीं नहीं मेंशन है। अब जितने भी एप्लीकेशन है उनको इस चीज़ को री स्टडी करना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ ये कैसे वर्क करेगा। अब मान लो आपने आईडी में यहाँ पे डिपॉजिट किया सौ रुपया, ठीक है, अब इससे आपने बना लिया पाँच हज़ार रुपया, तो सब क्या बोलेंगे कि फिर वही बात, पाँच हज़ार में से सौ को घटा दो, ये सौ आपका Tds फ्री होगा, बाकी वो जो आपका उनचास सौ रुपये होंगे इसमें से आपको थर्टी परसेंट Tds कट किए जाएंगे। तो ये बिल्कुल आप समझो कि यहाँ पे यही तो होती है लॉजिक, यही तो होती है रिसर्च, जहाँ पे आपको वर्क करने का एक मन करता है कि भाई मुझे चलो अपने यूज़र के लिए वर्क करना होगा इस सेक्शन के ऊपर। तो यहाँ पे उनचास सौ रुपये का आपको बिल्कुल भी Tds नहीं देने, ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को। अब हम मेन मुद्दे की बात करते हैं। आपने आईडी में डिपॉजिट किया एक हज़ार रुपया, ठीक है, उससे आपने बना लिया टोटल दस हज़ार रुपया, तो आपको यहाँ पे नौ हज़ार रुपये का बिल्कुल Tds नहीं देना है, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे। अब एक हज़ार रुपया आपने आईडी में लगाया, उससे आपने बनाया तीन हज़ार रुपया, ठीक है।
फिर आप आईडी में खेले, आप यहाँ पे जितना जितना आप कंटेस्ट ज्वाइन कर रहे हो वो कंटेस्ट आपका काउंट होगा। आप दो दफ़ा जीते फिर दो दफ़ा हारे, एक दफ़ा जीते फिर एक दफ़ा हारे, फिर चार दफ़ा जीते चार दफ़ा हारे। इसका मतलब ये कि आप एक दफ़ा सेवेंटी सेवन जीते, एक दफ़ा आप दो सौ जीते, फिर आईडी के बीच में तीन सौ रुपया हार गए, फिर दो सौ जीते, फिर तीन सौ हारे, फिर पाँच सौ जीते, फिर आठ सौ हारे। कहने का मतलब टोटल आपका जो इन्वेस्टमेंट ऑफ कंटेस्ट है वो आपने कर दिए लगभग छः हज़ार। इसी एक हज़ार में से एक ही बार तो पूरा आप लगाओगे नहीं, एक मैच जीते फिर आप लगाए, फिर जीते, फिर लगाए, फिर हार गए, फिर जीते, फिर हार गए, फिर जीते, ऐसे ही तो सीक्वेंस चलता है। तो अब यहाँ पे मान लो आपके जो टोटल नंबर ऑफ कंटेस्ट आपने ज्वाइन किया वो छः हज़ार रुपीज़ का ज्वाइन किया, सत्रह करके, सत्ताईस करके, दो हज़ार करके, पंद्रह सौ करके, आपका जो वहाँ पे टोटल नंबर ऑफ कंटेस्ट में जो इन्वेस्टमेंट था वो छः हज़ार रुपया हुआ। अब आपका जो वहाँ पे टोटल विनिंग्स हुए उतने में वो बने दस हज़ार रुपया मान के चलते हैं। तो अब वहाँ पे क्या लगा था आपको कि आपको नौ हज़ार रुपीज़ का Tds देना होगा, क्योंकि दस हज़ार में से एक, एक हज़ार को मैंने घटा दिए थे। लेकिन ऐसा नहीं है, आपका जो नंबर ऑफ कंटेस्ट जितने रुपीज़ का आपका number of contest, number of contest नहीं, आप जितने रुपीज़ का कंटेस्ट ज्वाइन किए रहोगे टोटल इस पीरियड्स में, वो दोस्तों यहाँ पे काउंट होंगे। सबसे बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूँ, उसको ध्यान रखना है। आपने बीच में हारा होगा, जीता होगा, इस बीच में जितने रुपीज़ का आपने कंटेस्ट ज्वाइन किया होगा वो यहाँ पे काउंट होगा, ना कि आपने कितने रुपीज़ डिपॉजिट किया था और कितने रुपीज़ विड्रॉल किया था। तो अभी कोई भी एप्लीकेशन जिसका मैं भी प्रमोट कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट मैक्सिमम एप्लीकेशन ये चीज़ अप्लाई नहीं कर रहे हैं, उनको ये चीज़ करना होगा, उनको पहले ये चीज़ को समझना होगा आखिर ये चीज़ है क्या। उसके बाद दोस्तों देखिए, अब छः हज़ार आपने इन्वेस्टमेंट किए थे टोटल नंबर ऑफ कंटेस्ट में और दस हज़ार आपके विनिंग्स हुए, इसका मतलब आपको चार हज़ार रुपीज़ का ही Tds देने हैं। तो जो आप इतना टेंशन में चल रहे हो कि भाई Tds Tds, वो आपके बेनिफिट की है। अगर आप बातों को समझोगे तो चार हज़ार का थर्टी परसेंट जो आपका आएगा वो आपका Tds कटेगा। और ये Tds यहाँ पे भी मैं आपको बताता हूँ, Tds कटने के बाद अगर मान लो कि आपने पूरे साल में पूरे साल में अगर आपका सीक्वेंस कुछ ऐसा बनता है प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस करने के बाद, अब देखिए मैं आपको डिपॉजिट नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ प्रॉफिट लॉस प्रॉफिट लॉस का सीक्वेंस बनने के बाद अगर आपके इन यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होते हैं मान लो एक लाख रुपया, ठीक है, और उस सीक्वेंस में अगर आप विड्रॉल करते हो चार लाख रुपया, तो आपको यहाँ पे जो है तीन लाख रुपया का थर्टी परसेंट Tds देना पड़ेगा। ये एक लाख डिपॉजिट नहीं आपका, ये डिपॉजिट आपका पाँच हज़ार भी हो सकता है, ये डिपॉजिट आपका दस हज़ार भी हो सकता है। उसको आपने सीक्वेंस में ऐसे चलाया है कि वो आपका कंटेस्ट एक लाख रुपीस तक का बन गया है। तो उस बात को आपको ध्यान में दे के चलने होंगे। यहाँ पे जो तीन लाख का आपका Tds बनेगा, मैं मान के चलता हूँ कि अप्रोक्सीमेट आपका लगभग तकरीबन नब्बे, पचासी, नब्बे हज़ार के आसपास आपका Tds बन जाएगा। अब मान लो कि आपका ये Tds कट गया एक बार, मैं पूरे साल का नहीं बता रहा हूँ, मैं छः महीना का ही बता रहा हूँ, ये आपका पचासी हज़ार का Tds कट गया, ठीक है। अब आप अगले छः महीना भगवान ना करे कि हमारा बहुत ही बुरा रहता है, वहाँ पे हम पाँच लाख रुपये हार जाते हैं या फिर छः लाख रुपये हार जाते हैं, तो वहाँ पे जो आप हारे हो, यहाँ पे जो आपके Tds बने हैं, तो ये Tds इसमें कंसेशन होगा।
और ये आपका जो Tds बनेगा वो रिफंडेबल हो जाएगा। ऐसा नहीं कि Tds चला गया तो गवर्नमेंट का हो गया, वो वो आपका रिफंडेबल होगा। एंड ऑफ द ईयर अगर आप नेट प्रॉफिट में नहीं हो और उसके बावजूद अगर आपने पहले विन किया हुआ तो वो Tds बन गया आपका, तो आपको किसी सीए के पास जाना होगा, पाँच सौ, हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार रुपीज़ देने होंगे। उनको बोलना होगा कि सर जी देखिए ऐसा है कि मेरे जो इस पर Tds है जिस भी एप्लीकेशन का वो रिफंड करवा दीजिए, वो आपको ईजिली वे में हज़ार रुपया लेंगे, रिफंड करवा देंगे। तो मोरल ऑफ द स्टोरी भाई साहब ये था कि जो बदलाव आए हैं उसको आप बारीकी से समझिए। बहुत सारे आपको एक्सपर्ट यहाँ पे बरगलाने का कोशिश करेंगे, आपको कुछ भी बोल देंगे, लेकिन जो फैक्ट है उसके आप तहकीकात कीजिए, उसको समझने का कोशिश कीजिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। और अभी भी अगर Tds के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो, इतू सा डाउट हो, तो मुझे यहाँ पर जरूर बताइएगा। अगर आप लोगों में से दो भाई का भी डाउट रहेगा तो मेरा हक बनता है कि आपका एज ए ब्रदर मैं आपके डाउट्स को क्लियर करूं। आप लोगों ने दोस्तों इस टेलीग्राम चैनल को एक हज़ार सब्सक्राइबर से इक्यावन हज़ार पे ले गया, तो आपका ही सब कुछ देना है, तो मेरा भी फर्ज बनता है कि आपके लिए मैं आपका डाउट्स को क्लियर करूँ। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ में अगर आपके फ्रेंड सर्कल में कोई भी फैंटेसी खेल रहे हो तो उनसे आप ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि मुझे पता है कि नब्बे से पंचानवे परसेंट लोगों को ये बात मालूम ही नहीं है। ठीक है।